बायो हेलो स्टूडेंट, biology की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है बायो की प्रश्न बैंक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, GM खाद्य क्या है अथवा GM फसल को संक्षेप में समझाइए। तो हमने जो जेनेटिक मॉडिफाई ऑर्गेनिज्म पढ़ा था उसी के बेस पर हम GM खाद्य को समझते हैं, ठीक है। तो बायोटेक्नोलॉजी के उपयोग से फसली पौधों में अन्य जीवों के जीन या डीएनए खंड का समावेश करके ट्रांसजेनिक पौधे बनाए जाते हैं। मतलब फसलों में बाहरी जीन को जोड़ा जाता है और उनमें उपयोगी लक्षण क्या करते हैं, प्रकट किए जाते हैं, प्राप्त किए जाते हैं। अर्थात आनुवंशिक रूप से रूपांतरित जो फसलें होती है उन्हीं को GM खाद्य या GM फसल कहते हैं। आपको अगर ट्रांसजेनिक पौधे आए तो भी आप इसमें वाला आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये खाद्य फसल या फसल परंपरागत रूप से विकसित खाद्य से निम्न गुणों में भिन्न होती है। पहला तो इनमें प्रतिजैविक जैविकों के प्रतिरोधी जीन्स पाए जाते हैं, मतलब जो प्रतिजैविक होते हैं उनसे लड़ने वाले इनमें जीन पाए जाते हैं। दूसरा इनमें क्राई प्रोटीन द्वारा उत्पन्न जीन पाए जाते हैं, मतलब ऐसे ऐसे जीन पाए जाते हैं जो क्राई प्रोटीन उत्पन्न करते हैं, जो कीड़े मकोड़ों को क्या करते हैं, मार डालते हैं, मतलब कीड़े मकोड़ों के लिए हानिकारक होते हैं, इसलिए कीट प्रतिरोधी हो जाते हैं। तो इनमें कीटों के प्रतिरोधी जीन्स भी पाए जाते हैं और इनमें ऐसे एंजाइम भी पाए जाते हैं जिसे हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, जिसे पुनर्योगत डीएनए तकनीक बोलते हैं, उनमें जीन ट्रांसफ़र के समय काम आने वाले एंजाइम भी इन फसलों के अंदर पाए जाते हैं। तो ये फसल बहुत ही उपयोगी होती है, ठीक है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि GM खाद्य क्या है, GM फसल क्या होती है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.